ति हमारे पास घर का मगान भी नहीं था और पहले हम कच्चा जो घर होता था इसमें रहते थे और मैंने कभी मतलब जीवन में हार नहीं माननी रवी जी मैंने का भई आपन को टाइम निकानना है केसे भी निकले पर ये टाइम निकानना है और समय निकलता है सब कुछ अच्छा होता है बस रात दिन मेनत करनी चीए आदमी को कभी हार नहीं माननी चीए हम कई बार जीवर में जो काम कर रहे होते हैं उसमें सफलता ना मिलने के करण हम उससे हतास होकर अपने पस से भटकने लगते हैं एसे में हमें ज़रुत है हमारे आसपास के ऐसे लोगों की प्रेजित करने वाली कान या जानने की जिन्होंने निरंतर अपनी जीवन में खटिन मैनत करते हुए परस से अर्श तक का सफरते किया है ऐसे लोगों की जिवने से हम में सीखने को मिलता है कि कैसे हम विपरीत परिस्तितियों में भी आगे बढ़ सकते हैं सांगोद निवासी पवन वेशनव की एसी कानी आज हम आप लोगों को बताएंगे जिनोंने विप्रीत परिस्तितियों में भी खटिन मेनत करते हुए निरंतर अपने पत पर आगे बढ़ने का काम किया है पवन वेशनव ने विप्रीत परिस्थितियों में भी हार ना मानते हुए कटिन मेनत की और आज वो इस मुकाम पर है कि जहां पर वो एक सम्मान जनक जीवन जी रहे हैं तो आईए जानते हैं पवन वेशनव से कि के सा रहा उनका पर्ष से अर्ष तक का सफर पवन वेशनव वेशनव उनके परिवार की आर्थिक इस्थिति शुरू से ही खराब थी ना उनके पास खुद का घर था ना ही आये का कोई खास जरिया साथ ही पवन की तीन बहनों की शादी के बाद उन पर करीब आठ लाग का कड़जा भी हो गया ऐसे ही इस्थिती धीरे धीरे और खराब होने लगी पवन बताते हैं उस समय उन्हों ने और परिवार ने हालतों से हार नहीं मानी और पवन ने महज 15 वर्ष की उम्र में फोटो स्टूडियो की शौप पर काम सीखना शुरू किया कुछ समय बाद पवन और उनकी माँ जो की खेतों में मजदूरी का काम किया करती थी उन दोनों ने पैसे मिला कर करीब 6,000 रुपे में रील वाला एक सेकिंड हैंड कैमरा ले लिया तो मेरे फोटोगराफी में इंटरस्ट था और मैंने भी बड़ाई जङयता नहीं कर पाया दस्वी तक पोचा दस्वी के बाद मुए आगे नहीं बड़ पाया मैंने इसकुल जो जो इन किया कोस्क्रीमे नहीं इसकुल में से उल्ली 400 रुपे मिलते थी मैंने για और मम्मी भी मध़्ूरी करती थी खेतों में काम करती थी, तो वहाँ से हमने एकटा करके, उस टाइम पे एक हमारे जहां हमारा घर था, उसके नीचे एक 130 श्टूड़ी की वहाँ पे मैंने काम सीखा, उसके बाद मैंने पहले STDPC का क्रेट था, तो STDPC से मैंने दुकान स्टार्ट करी, STDPC plus श्टूड़ी का न से स्कूली बच्चों के बहुत ही अच्छे अच्छे फोटो लेना शुरू कर दिये, लोग पवन दुआरा लिये गए फोटो की तारीफ करने लगे, इस दोरान लगातार करजवाले पवन के घर आकर उनसे पेसो की मांग करते रहे, पवन उन्हें आश्वासन देता रहा कि दीरे-दीरे सब का पैसा दे देंगे, पवन में उनके पिता लगातार अपने काम में पूरी लगन से लगे रहे, दीरे-दीरे काम बढ़ने लगा और पवन में उनके पिता ने अपना करजा चुकाना शुरू किया पवन आज उस इस्थिती पर है, जब उन्होंने परिवार का सारा करजा चुका दिया है, और अब उन्होंने अपना खुद का एक अच्छा सा मकान भी बनवा लिया है साथ ही पवन ने अपना खुद का एक अच्छा सा फोटो स्टूडियो भी लगा लिया है, जहां वो फोटोग्रापी में रूची रखने वाले लड़कों को काम सिखाते ही पवन बताते हैं कि परिस्थितिया केसी भी हो, काम केसा भी हो, अगर आप पूरी लगन और महनत से काम करते हैं तो निश्चित रूप से आपको सफलता जरूर मिलेगी बस परिशानियों से डरना नहीं चाहिए और निडर होकर परिशानियों का सामना करना चाहिए आपके बिजनस का सचा साथी